तो दोस्तों मोधे ओट करने के बाद भी जविजेच्वी सरकार मेरी पात नहीं सुच रही है और जिए कहना चाहूंगी कि यह करूँगी इनको हम सभी लोग माव नहीं करेंगे अगर हम लोग है जा भानार करेंगे पर लोग इस सरकार नौक देखें इनको देखिए सवाफातुने, इनकी आखों के आसू देखिए, सक्तरा दिल से आखों के आसू किरना बंद रही हुए इस बेटी को कोई पाने के बोतल पकरा दे ये लोग यहां पर इस पॉन किजे हैं विलस को क्इजे को फॉन कीजें विलस क 되고 बेढलेश को स्विद से लुष्टारी की रो रही हैं आसों में रुकरे। पीछे यहां तर्जिते हुए हैंूने देखे हैं। यह बेटिया कर्षाल देखिए, यह बेटिया सरक पर पड़ी हुई है, बेखोश पड़ी हुई है, इनके आसू हम आपको दिखा रहे हैं, आज बेखोश हो चुगी है सबा, सबा के बारे में आप सब जानती होंगे, इनके पिता को कैंसर है, मा की तबियत खराब रहती है, य किมाने वाले हां यहाँ पर सरफार से घुहर लिगा रहे है, आपके नौकरी की मांकरें लही है जितना ही हाँ है, इस अबारे है, सबाने खा इलि लुगंको आ जितना रही है, में द्र它 भे साने इस व्रे बेटिया, बस अब इतने सारी लोगों को यहां पर वेखे है सबा hour कोई सुनने को तैयार नहीं है अगर कुछ भी हो दिसकी जीमिदारी सरकार की है सरकार को अब तक बात मन लेनी चाहिए को इस जीयों करते ना चाहिए अपने अधिकारी को बेज़ते हैं कम सकम विज़ा किनल आनंद जी को आगे देखना चाहिए वार जिमिदारी हो गी एक तो यह पाती हुँ ना यह लोग लोगों को पाइसा नहीं हम अपने खाउंस निकाल खर्च कर रहे हैं 110 115 वाले प्यार्थियों को नोखरी नहीं देते तो आप अन्याय कर रहे हैं आपको तो सैचिकमेंट लगानी नहीं चाहिए थी आपको तो नंबर भी सेलेक्शन करना चाहिए आपने पच्छ पात तो पहले कर दिया कि सैचिकमेंट लगा दिया सबके साथ अपने अन्याय किया है अब भूगे प्यासे हम लोग पाइजे रहते हैं आप लोग सुद देने नहीं आते हैं अब लोग इसी पाइजे रहते हैं कब तक हम लोग रहेंगे बताइए आपे अगर कोई काईजवेल्टी हो गई तो इसकी जिमदारी आप होगी पूरे यूपी तक पद्रामी आपी क जाएगी कौन वोड़ देगा इनको बताइए को वोट यह यह उत्तरप्रदेश में हाल बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात कहीं जाती है अगर दुबार अगर बीजेपी गई तो फिर दुबारन लौट की नहीं आएगी मां बता दे रहा हूं वीवेक दिवीदी बो इने मुद्व पर पुसरकार बनाई जाती है और गिराई भी जाती है ते इस बहुत है कि आप देखे उत्तरपदेश में उत्तरपदेश में कहा जाता है कि बेटियों को फिटygों को सुरक्शा मिलती है यह पार दा leBelli और ड agar लंघ भार ऊवार पारेश का मॉसम हैं प्रिक्षाय पास कर चुके हैं लेकिन फिर भी बेरोजकार सड़कों पर चड़े हुए हैं मतलब की दुनिया में एक सीभा सा सवाल है कि इन लोगों के पास पढ़ाई लिखाई के अलावा और क्या है कि सर्कार इन लोगों को नोकरी दे दे नोकरी मिलती नहीं है क्या शिक्षा मंत्री के भाई को इड़ाई में ली थी इनको क्यों नहीं मिल रही है ये लोग 15 दिन से लगातर सरकों पर भूखे प्यासे बेरोजकार पड़े हैं सरकार इनकी क्यों नहीं सुन रही है और सरकार इनको नोकरी क्यों दे दे आज इसी पर बाद करेंगे तब को ऐसा क्यों लगता है कि सरकार आपको नोकरी दे दे मैं पता नहीं क्यों सरकार जो है एक्जान नहीं रही है कि एक चार कहीं थे जो घनान उनको हटा कि जो अच्छन कुप्त को राजगती दे लिये थे तो दोस्तों आल लग भग तिन से चार अप